सो हाय फ्रेंड्स, मैं आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पर दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों हम इस वीडियो में स्टार्ट करने जा रहे हैं HP GK के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs। तो जितने भी ये MCQs रहेंगे आपके आने वाले exams like JOA accounts, junior auditor, इसके अलावा HPSSC clerk या फिर HRTC conductor, HPSI, HAS, HP allied या फिर जितने भी आपके और भी स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन रहते हैं जिनमें HP GK पूछी जाती है, तो वहाँ पर यहाँ से आने की प्रोबेबिलिटी बहुत हाई रहेगी। इवन नायब तहसीलदार के एग्जामिनेशन में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सो ये फर्स्ट पार्ट है जो हमने स्टार्ट किया है। तो अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो हम और पार्ट्स भी लेके आएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना, वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक कर देना। आपका एक एक लाइक करना और शेयर करना हमारी टीम का मोटिवेशन लेवल अप कर देता है। So question number first is, निम्न में से किसे प्राचीन काल में धरगिरी नाम से जाना जाता था? तो राइट आंसर रहेगा, तीन ऑप्शन दी, चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको राइट आंसर चूज करना है। तो धरगिरी नाम से जाना जाता था नूरपुर को, ठीक है। इसके बाद हम ट्राई करेंगे डिस्ट्रिक्ट वाइज जो जीके है एचपी की वो भी स्टार्ट करेंगे। वो धीरे धीरे हम और जो सेशंस रहेंगे उसमें कवर करते रहेंगे, बट ये सारी चीज़ें आपके रिस्पॉन्स के ऊपर भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करती हैं। निम्न में से कौन सा हिमालय प्रदेश का सबसे प्राचीन सॉरी राजा होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें से राइट आंसर रहेगा option A Susharma Chand. Next is Harichand ने गुला गुलेर राज्य की स्थापना कब की थी? तो हरिचंद ने गुलेर राज्य की स्थापना, गुलेर प्रिंसली स्टेट की स्थापना कब की थी? तो हरिचंद ने गुलेर प्रिंसली स्टेट की स्थापना की थी 1405 में। तो दोस्तों मैंने अराउंड 30 क्वेश्चंस इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। आप कमेंट करके बता सकते हैं आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, ताकि और कैंडिडेट्स को भी आइडिया हो सके कि सबकी प्रिपरेशन किस लेवल की चल रही है, क्योंकि सरस्वती ऐसा धन है जितना आप बांटोगे आपका खुद का भी उतना ही बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट is Kangra जिले का सॉरी कांगड़ा किले का निर्माण निम्न में से किसने करवाया था? तो कांगड़ा किले का निर्माण किसने करवाया था? तो आपको पता है कि कांगड़ा से बहुत फेमस जो पर्सन है वो है सुशर्मा चंद। नेक्स्ट is Birsen को निम्न में से किस राज्य का संस्थापक माना जाता है? तो बीरसेन को किस राज्य का संस्थापक माना जाता है? तो बीरसेन को माना जाता है सुकेत प्रिंसली स्टेट का संस्थापक। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चंबा नगर का संस्थापक निम्न में से कौन सा था? ठीक है, तो आपको बताना है चंबा जो नगर था, ठीक है, चंबा यहाँ पे नगर की बात हो रही है, तो चंबा नगर का संस्थापक था इनमें से, तो राइट आंसर रहेगा option option A Prithvi Singh. Next is निम्न में से किस स्थान पर मंडी रियासत की नींव रखी गई थी? तो मंडी रियासत की नींव रखी गई थी ऑप्शन सी हटगांव में। नेक्स्ट is Chamba की रानी की याद में कौन सा मेला आयोजित किया जाता है? तो चंबा की रानी की याद में जो मेला आयोजित किया जाता है वो सभी को मालूम है, सूही का मेला। तो दोस्तों अगर इन बिटवीन अगर मेरे से कोई क्वेश्चन बाई चांस गलत भी एक्सप्लेन हो जाए तो मैं उसको कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। एक बार यार प्लीज़ कमेंट सेक्शन का पिन बॉक्स भी चेक करते रहना, ठीक है। तो वहाँ पे अगर कोई लगता है मुझे किसी क्वेश्चन में डाउट है या और अच्छे से एक्सप्लेन करना है तो मैं कमेंट सेक्शन में उसको पिन भी कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि अभी हमने रिसेंटली ये शुरू से ही स्टार्ट किया सीरीज़, तो हो सकता है कि कुछ यहाँ पे टाइपिंग एरर्स वगैरह रहें, तो मैं आने वाले वीडियोस में उनको डेफिनेटली रेक्टिफाई तो करूँगा ही, बट आपको बिल्कुल एक पेशेंस बना के भी रखना है, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सा हिमाचल प्रदेश का सबसे प्राचीन प्रांतीय राज्य है? तो इनमें से सबसे प्राचीन प्रांतीय राज्य कौन सा है हिमाचल प्रदेश का? तो सभी को मालूम होगा त्रिगर्त। नेक्स्ट इज वजीर मेहता प्रेमचंद का संबंध किस रियासत से था? तो राइट आंसर रहेगा इसका वजीर मेहता प्रेमचंद रियासत का संबंध, सॉरी वजीर मेहता प्रेमचंद का संबंध किस रियासत से था? तो राइट आंसर है सिरमौर से, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट इज महाभारत में कांगड़ा सिंह, कांगड़ा राज्य का किस नेम से उल्लेख मिलता है? तो कांगड़ा राज्य का किस नेम से उल्लेख मिलता है महाभारत में? तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, कीरग्राम के नाम से, option C. Next is Himachal Pradesh के आचार्य राजा शंबर का किस आर्य राजा से अनेक बार युद्ध हुआ था? तो किसके साथ अनेक बार युद्ध हुआ था? तो राइट आंसर रहेगा Divodas, option, option A. Next is निम्न में से किस शासक को सात धारों का स्वामी कहा जाता है? तो किस ऐसे शासक, कहाँ का वो ऐसा शासक था जिसे सात धारों का स्वामी कहा जाता था, ठीक है। तो राइट आंसर रहेगा बिलासपुर के राजा थे। नेक्स्ट इज बीड़ निम्न में से किस राज्य की राजधानी रही है? तो किस राज्य की राजधानी रही है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो राइट आंसर रहेगा बंगाल की, ऑप्शन सी। नेक्स्ट इज पहाड़ी राजघरानों में सबसे लंबा रियासत किस, सॉरी सबसे लंबा इतिहास किस रियासत का रहा है? तो पहाड़ी राजघरानों में सबसे लंबा जो इतिहास रहा है ये रहा है कांगड़ा का। नेक्स्ट इज रानी का ताल जिसका आज भी महत्व है किस रियासत के भाग रहे हैं? तो रानी का ताल ऑब्वियसली चीज़ है, ऑप्शन राइट आंसर रहेगा इसका बी सिरमौर। हिमाचल प्रदेश के गठन के समय कितने जिले थे? तो जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ उस टाइम पे हिमाचल के चार जिले थे, ठीक है। नेक्स्ट इज निम्न में से कौन सा जिला गठन के समय हिमाचल प्रदेश में सम्मिलित किया गया? तो किसको बाद में सम्मिलित किया गया था गठन के टाइम पे? तो इनमें से देखो, इसमें से जो किया गया था वो था बिलासपुर, ठीक है। नेक्स्ट इज हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा किस वर्ष मिला? तो पूर्ण राज्य, राज्य का दर्जा आप कह सकते हो फुल स्टेटहुड हिमाचल प्रदेश को कब मिला था? तो ये मिला था 25 जनवरी 1971 को, ठीक है। नेक्स्ट इज शिमला जिले के डोडरा द्वार को क्या दर्ज प्राप्त हुआ? ठीक है, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन, ऑप्शन बी उपमंडल का, ठीक है। नेक्स्ट इज डलहौजी हिमाचल प्रदेश में विलय से पूर्व किसका भाग था? तो किसका भाग था डलहौजी? तो राइट आंसर रहेगा गुरदासपुर। तो गुरदासपुर का, ठीक है, गुरदासपुर डलहौजी हिमाचल प्रदेश के विलय से पूर्व किसका भाग था? तो याद रखना, ये भी कई बार पूछा जाता है, डलहौजी गुरदासपुर का पार्ट था, ठीक है। नेक्स्ट इज गुरदासपुर कहाँ पे है? अब आप पूछोगे, गुरदासपुर पंजाब में है, ठीक है, पंजाब का पार्ट था डलहौजी। नेक्स्ट इज नूरपुर का प्राचीन नाम क्या था? तो एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, नूरपुर का पुराना नाम था धमेरी, ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज स्पीति घाटी का अंतिम गांव कौन सा है? तो अभी स्पीति वैली है उसका अंतिम विलेज आपसे पूछ लिया है कौन सा है, तो राइट आंसर रहेगा option C Losar. Next is Himachal Pradesh के किस जिले में सबसे कम गांव है? तो आपको बताना है हिमाचल प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जिसमें सबसे कम गांव है, तो राइट आंसर है option D Kullu. Himachal Pradesh police प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है? तो ये तो सभी को आई होप मालूम होगा जिन्होंने भी एचपी पुलिस कांस्टेबल वगैरह का एग्जाम भी दिया होगा। तो द्रो में है या ड्रो में है, ठीक है, याद रखना ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इवन एचपी पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम या फिर एचपी एसआई एग्जाम में भी ये क्वेश्चन ऐसे पूछे जा सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक गांवों वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम वाला मैंने बता दिया कुल्लू। अब सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? तो ऑब्वियसली चीज़ है, सबसे बड़ी district in terms of population Kangra. Next is Paonta Sahib किस विधानसभा क्षेत्र के किस जिले में पड़ता है? तो पोंटा साहिब कहाँ पड़ता है? तो राइट आंसर रहेगा पोंटा साहिब पड़ता है सिरमौर में, ठीक है। नेक्स्ट इज हिमाचल प्रदेश में कहलूरी मुख्यतः किस जिले में बोली जाती है? तो इस क्वेश्चन को मूव करने से पहले यही कहूँगा, अगर अभी तक आप Telegram पे नहीं जुड़े हो तो Telegram पे सर्च कर लीजिए at the rate street study two four seven, तो ऑफिशियल Telegram चैनल पे आप जुड़ जाएंगे। Instagram पे भी आप चाहें तो सेम स्पेलिंग टाइप करके जुड़ सकते हैं, Instagram पे भी सर्च कर लेना Street Study two four seven, तो ऑफिशियल चैनल है Street Study ACADEMY का, वहाँ पे आप जुड़ जाना ईजीली, ठीक है। नेक्स्ट इज हिमाचल प्रदेश में कलूरी मुख्यतः किस जिले में बोली जाती है? तो आप चाहें तो इसको तो बिना ऑप्शंस के भी आई होप सोल्व कर सकते हैं, तो बिलासपुर में कहलूरी बोली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट इज हिमाचल प्रदेश के वर्तमान विधानसभा भवन का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो जो एट प्रेजेंट विधानसभा भवन है जहाँ पे आपको पता है एमएलए वगैरह इसकी बैठक होती है, तो इसका जो निर्माण है वो अंग्रेजों के टाइम में ही हो गया था। तो अभी मैंने हिंट दे दिया है, तो ऑब्वियसली चीज़ है कि 1947 से पहले हुआ था। ये वाला ऑप्शन तो यहीं पे कैंसिल हो गया, तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन, ऑप्शन ए 1925। प्रशासनिक सुविधा के लिए हिमाचल प्रदेश को शिमला एवं कांगड़ा मंडल नामक दो भागों में कब बांटा गया? ठीक है, तो प्रशासनिक सुविधा के लिए हिमाचल प्रदेश को आपको पता है शिमला एवं कांगड़ा मंडल नामक दो भागों में बांटा गया है। तो ये बांटा गया है, चार ऑप्शन है यहाँ पे, 1971, 1975, 1979 या फिर 1981। तो राइट आंसर रहेगा 1979। ये भी क्वेश्चन का आंसर आपको याद रखना है, पेपर में ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। कैसी लगी वीडियो जरूर कमेंट करके बताना। किसी भी क्वेश्चन में क्वेरी रही या डाउट रही या कुछ मेरे से भी कुछ हो सकता है टाइपिंग एरर के कारण कुछ गलत एक्सप्लेन हो गया तो एक बार कमेंट कर देना, ताकि हम भी आने वाले वीडियोस में उसको इंप्रूव कर पाएँ। बट आपका साथ देना बहुत ज़रूरी है। So thank you so much, bye bye for now. बहुत जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। And as always God bless you all.